मुख्य मंतरी निश्री नितीश कुमार आज दिल्ली से पटना लोटने के पस्ष करते हुए कहा कि जातिय जन गन्ना कराने के मुद्ये परकर हम लोगों ने प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोधी से मुलाकात की है मेरे नेतरत्व में 10 पार्टियों के प्रतिनिधियों ने प्रधान मंत्री से मुलाकात की है प्रधान मंत्री के साथ प्रतिनिधी मंडल्ग भी की मुलाकात करी 40-45 मिनट तक चली जिसमें सभी पार्टियों के प्रतिनिधियों ने अपनी अपनी बाते रखी सभी नेताओं ने कहा कि जातिय जंगरना होना चाहिए क्योंकि इसका बहुत लाब है और यह सभी गे हित में है अधार के लिए राज्य सरकार की करफ सभी कितना सभी किया गया है और आप तो जानते हैं भी कुछी महीना पहले जो उन लोग की राइत उसके आधार पढ़ा करके कर दिये हैं तो यह तो जो चीज है यह तो अच्छे ठंक से है इसके विस्तार के लिए और हर प्रकार से और भी हम लोगों ने सवयोग किया रहे है तो कि बहुत पहले जो हम बराबर कहते रहें कि अंग्रेजों के जमाने में ही 1931 में अंतिम बार हुआ था उसके बाद जो कुछ मिन्नों का 40-40 में तो वार चल रहा था दुनिया तो तो कुछ हो नहीं पाया लेकिन जो 31 कथा उसी के आधार पर उस कास संसस के आधार पर सब कुछ को मान करके चला जाता है यह उप्यूक्त नहीं होगा एक बार तो कम से कम जरूर कर लेना चाहिए जाती आधारित जन करना उससे सब लोगों को लाब होगा और सरकार को भी पूरी जानकारी मिलेगी जिन अगा उसको उसका निरने लेने में उनको सहुलीयत थो घूंके आपका वरख्यून होने ने हम लोगों ने अपनी बात पुरे तोर पर सभी प्रत्रथियों सब लोगों ने एक चुट इसी तरह कि अपने अपने तरह से बात पही और हमने समनों के है कि मत्से जो हुआ π्रस्ताव पारित पिस एक एक फातर रख चिया से समें कि राय है तो यह रख चिया और वो ध्यान-पुरवक सुने है हुआ है सब्की बात को सुने है और हम लोगने यह अग्रह किया कि यह जनहीं है और ये ये सरकार के भी हित में है, इस पर जरूर ध्यान दिया जाए, तो हुने सब की बात को सुन करते हैं, आप तो होपूल है, लेकिन अगरेसर नहीं होता है, तो क्या रासरकार फिर अपने सुन करते हैं, ये तो उसके बात देखा गया है, अभी तो हम लोग मान करके चलते हैं कि इतने जिस प्रकार से सारी बातों को रखा गया, और आप जानते हैं कि बिहार का मामला नहीं है, ये तो देश भर के लिए मामला है ना, कोई एक राज्य में तो नहीं हो सकता है ना, कोई ऐसी बात में, जातिगत जनगन्ना होनी, तो जनगन्ना तो पूरे देश का है, तो पूरे देश का फीगर पता चलेगा यह तो हम लोगों ने बात रखी है लेकिन सिर्फ बिहार से यह बात नहीं उठ रही है आप अच्छी तरह जान लिजे कि सभी राजियों से यह बात आ रही है और सब लोगों की इच्छा है हम लोगों के हां तो एक साथ रिजोलूशन हुआ था हम लोग एक साथ मिलकर के चले गए मिलने के लिए को एक बात इसमें पार्टियों का आपस में इस मामले को ले करके कोई मत्रेद नहीं चले गए तो हर जगह से यह बात हो रही है हम समस्ते हैं कि इस पर जरूर केंद्र सरकार का मिलता प्रूवक विच चीजों के बारे में हम लोग ने रख दिया और यह उमीद है कि जरूर इस पर गौर करें अब हम लोग जितना कहें जितना प्रेंद से वह सब बात कि सुनें तो हम लोग तो इस पर आप जानते ही हैं पहले से कि मालूप था आपको कि कल आदर्णिय प्रधान मंत्री जी ने जो हम लोगों ने मिलने के लिए अग्रह किया था कि समय दिया जाए तो उन्होंने समय दिया था और कल 11 बजे हम लोग मिले थे और हमारे साथ दस और लोग थे सभी पार्टियों के सब और सारे लोगों ने जितने पार्टी के सब रिप्रेजेंटिटिव थे सब लोगों ने अपनी बात रख दी और यही था कि भई जाती आधारित जनगन्ना होनी चाहिए और उसका लाब है और यह सब के हित में होगा तो इस सारी बातें उनको कह दी गई और उन्होंने सब क सब लोगों मिले थे उन्होंने भी जो मिल करके पत्र दिया था उसको भी ने उसमें पसात में लगा दिया था और जो बात थी कि हम लोग चाहते हैं चाहती आधारित जनगन्ना वह भी पत्र में एक एक बात सब कुछ लिख दिया गया था तो सब पहले ही से हम लोग दे दिये थे लेकिन कल विश्तरित तौर पर कि आखिर इसका कितना लाब है एड गए भी जो भी विधान सभा और विधान परिशत में जितने दल हैं दस दल सब लोग एक साथ गए तो एक समझ लेजिए कि ये एक किस तरह से सब लोग का किराय एक ही प्रकार की है और अन्य राजियों में भी इस तरह किराय होगी लेकिन हम लोग तो अपने अहां जो के हित में है और अपने बच्चों के नामांगतल है तू लोग इन करे www.rpsbiharsarif.com पच्पंब इंजिया का फेवरिट प्ले स्कूल करवाई अपने बच्चों का फ्री नामांगतल है पता डीडीसी आवास के पीछे नालंदा हिल्थ क्लब रोड एदवारी बाजार विहार शरीफ नालंदा अधिक जानकारी के लिए विजित करें